Hey guys, once again Nokia two double six zero flip का ये स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया गया है। Nokia two double six zero का फ्लिप फ़ोन लॉन्च हुआ है। इससे पहले कि नोकिया जो इसके लवर्स हैं ध्यान में रखते हुए इंडियन मार्केट में 27 दिन की बैटरी के बैकअप के साथ Nokia eight two one zero four G को लॉन्च किया था, लेकिन फाइनली यहाँ पे Nokia two six six zero flip को लॉन्च कर दिया गया है। यहाँ पे कंपनी ने जो एच एम डी ग्लोबल इस फ़ोन को फ़िलहाल चीनी मार्केट में लॉन्च किया है और आपको ये नोकिया न्यू लॉन्च फ़ोन के फीचर्स के साथ स्पेसिफिकेशंस के लेकर और प्राइस से सारी चीज़ें यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे बात कर दूँ इसके फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पे बात कर रहे हैं कि 2.8 इंच की क्यू वी जी ए डिस्प्ले दिया गया है, जिसका रेजोल्यूशन 240 इंटू थ्री टू ज़ीरो पिक्सल्स की है। वहीं फ़ोन के पिछले हिस्से में 1.77 इंच की secondary Q Q V G A display भी दी गई है, जिसका रेजोल्यूशन आपको एक सौ बीस इंटू एक सौ साठ पिक्सल्स का है। इसके अलावा प्रोसेसर के तौर पर इस फ़ोन में Unisoc T one zero seven processor दिया गया है। बैटरी की बैकअप की अगर हम बात करें दोस्तों, तो ये जैसे कि मैंने बताया कि ये 22 डेज़ मतलब अच्छे खासे टाइम ये चलती है, क्योंकि ये एक स्मार्टफोन एक अच्छा स्टाइलिश फ़ोन दिखाई दे रहा है। वहीं स्टोरेज अगर रैम की बात करें तो forty eight mega forty eight M B RAM है, एक सौ अट्ठाईस एम बी का इंटरनल स्टोरेज है। वहीं फोटोग्राफी के लिए 0.3 मेगापिक्सल का वी जी ए कैमरा सेंसर है और एल ई डी फ्लैश भी दिया गया है। साथ ही कनेक्टिविटी की बात की जाए तो इसमें ब्लूटूथ 4.2 डुअल सिम का सपोर्ट है, 3.155 एम एम का हेडफोन जैक और माइक्रो एस बी पोर्ट भी दे रखा है। ये बैटरी का बैकअप चौबीस छब्बीस घंटे से ज़्यादा चलेगी बैटरी इसमें, जहाँ पे 2.7 वाट घंटे की रिमूवेबल बैटरी दी गई है, जिसको लेकर कंपनी दावा करती है कि 20 घंटे तक इसकी बैटरी की लाइफ हो सकती है। अगर मैं इसको इमरजेंसी कॉल सिस्टम में यहाँ पे बताएं तो सारी चीज़ इसमें है। वज़न की अगर हम बात करें तो इसमें एक सौ एक सौ तेईस ग्राम का वज़न है, जो कि बहुत सही है। और अगर हम इसको प्राइस को लेकर बात करें दोस्तों, तो प्राइस कहीं ना कहीं इसको आपको बहुत ही रीज़नेबल प्राइस है, जैसे कि पाँच हज़ार रुपये के पाँच हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये में है इंडियन प्राइस में अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो। और एक है पाँच हज़ार बावन रुपये में, जो कि फ़ोन को लॉन्चिंग का ये ऑफिशियल अभी इंडिया में इसको लॉन्चिंग को लेकर कोई अभी तक जानकारी नहीं है, लेकिन फ़िलहाल ये चाइना में लॉन्च हो गया है। दोस्तों उम्मीद किया जा रहा है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।